हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस पूरे करंट अफेयर्स Video में, तो शुरू करते हैं बिना देर के हुए। और पहला क्वेश्चन, Badminton Asia चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय पुरुष युगल जोड़ी का नाम बताएं। आंसर होगा इसका सात्विक साई राज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। ठीक है, न्यूज़ देख रहे हैं आप, और ये एक इतिहास बना है। कब? 30 अप्रैल को। और उन्होंने किसको हराया? तो ओंग यू सिन और तेओ ई यू जो मलेशियाई जोड़ी थी उसको हराया और ये खिताब जीत लिया है इंडियंस ने। ठीक है, तो पहली बार पुरुष युगल में गोल्ड मेडल मिला। और इससे पहले पुरुषों के एकल यानी मेंस सिंगल्स में ही एक बार गोल्ड मेडल मिला था, वो भी 1965 में मिला था दिनेश खन्ना को। ओके, और अगर हम कहेंगे गोल्ड मेडल उसमें तो उसके बाद ये पहली बार है। ठीक है, और युगल में यानी पुरुष युगल में मेंस डबल्स में पहली बार ये गोल्ड मेडल इंडिया को मिला है। तो कहाँ पर आयोजित हुआ ये जो कार्यक्रम है वो इवेंट? तो Badminton Asia चैंपियनशिप का आयोजन हुआ है दुबई में, यूएई में। ओके, और भारतीय बैडमिंटन संघ ने इस ऐतिहासिक जीत को लेकर 20 लाख रुपए की राशि पुरस्कार के तौर पर देने की घोषणा की है। एक इंपॉर्टेंट बात है एग्जामिनेशन के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन, पति पत्नी के बीच सुलह की गुंजाइश न रहने पर Supreme Court संविधान के किस अनुच्छेद के तहत तलाक को तुरंत मंजूरी दे सकता है? ऐसा ऐसा फैसला आया है Supreme Court का। आंसर का अनुच्छेद 142, ठीक है, अनुच्छेद 142, उसमें Supreme Court को अधिकार है कि वो अपने विवेक से वो फैसला दे सकता है अगर कहीं न्याय नहीं हो पा रहा है तो। ठीक है, तो Supreme Court का क्या फैसला है मेरे बगल में आप देख भी रहे हैं। Supreme Court का फैसला है कि अगर पति पत्नी के रिश्ते इतने खराब हो चुके हों कि अब सुलह की गुंजाइश नहीं बची है तो कोर्ट यानी Supreme Court भारत के संविधान के आर्टिकल 142 142 के तहत तलाक को मंजूरी दे सकता है। देखिए, हिंदू मैरिज एक्ट जो है 1955 का, उसका सेक्शन 13 बी आपसी सहमति से तलाक देने का उसमें प्रावधान दिया हुआ है। तो इसके लिए होता यह है कि पति पत्नी तलाक के लिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अर्जी देते हैं और ये इस आधार पर होना चाहिए कि साल भर से या इससे ज़्यादा वक्त से वो अलग रह रहे हों और साथ रहना संभव नहीं हो और आपसी सहमति से दोनों अलग होने का फैसला ले रहे हैं। तो कानून के मुताबिक दोनों पक्षों को तलाक की अर्जी दाखिल करने के डेट से 6 महीने से लेकर 18 महीने के बीच में इंतज़ार करना होता है। इस टाइम को कूलिंग पीरियड कहा जाता है, ताकि ऐसा तो नहीं है कि तलाक का फैसला बहुत जल्दीबाजी में लिया जा रहा हो, तो इसके लिए तो और इस दौरान अगर चाहें दोनों में से कोई भी तो वो अर्जी वापस ले सकते हैं। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये वेटिंग पीरियड पूरा होने के बाद अदालत इस मामले को सुनती है और फिर तलाक को मंजूरी दे सकती है। लेकिन मामला ये होता है कि इतना ज़्यादा केसेस हैं कि तलाक के मामले सालों साल सालों साल, पाँच पाँच साल, दस दस साल चलते रहते हैं और फिर उसमें फैसला नहीं होता। तो Supreme Court के इस फैसले से क्या बदला है? बदला ये है कि Supreme Court के जो पाँच जजों की संविधान पीठ थी उसने ये अहम फैसला दिया। कोर्ट ने कहा कि जीवन साथी के बीच में, यानी पत्नी पति, पति पत्नी के बीच में दरार नहीं भर पाने के आधार पर वो किसी भी शादी को ख़त्म कर सकता है। साफ कहा Supreme Court ने कि जो पति पत्नी है उनको फैमिली कोर्ट में आ, स्पेशल केस में ही जाने की ज़रूरत नहीं। ऐसा नहीं है कि हर आदमी जाकर Supreme Court में पहुंच जाए और वहाँ कहे कि हमको तलाक की अर्जी चाहिए और छः महीने से अठारह महीने हम इंतज़ार नहीं कर सकते हैं, ऐसा नहीं हो सकता। शुरुआत में तो जाना होगा फैमिली कोर्ट में, अगर देर हो रही है तो वो फिर Supreme Court भी जा सकता है। तो जस्टिस एस के कौल की अध्यक्षता में ये पांच जजों की संविधान पीठ थी और उसी ने अनुच्छेद 142 के तहत ये फैसला सुनाया है। ठीक है, और ख़ास बात है कि दो तरीके से तलाक होते हैं। एक तो होता है कि म्यूचुअल कंसेंट यानी आपसी सहमति, इसी मामले में ये फैसला सुनाया गया है। और दूसरा आता है कंटेस्टेड यानी बिना आपसी सहमति के तलाक, विवाद चल रहा हो कुछ है तो उसमें अगर ऐसा है तो उसके मामले में अलग उसके लिए कार्रवाई होगी। यहाँ पर सहमति से मामले की बात है। और यहाँ एक और बात बता दूँ कि अगर आपसी सहमति के बिना तलाक हो रहा है तो इन मामलों के आधार पर तलाक किया जा सकता है, जैसे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स, क्रूरता, छोड़ने, मतलब पति को पति को छोड़ दिया हो या पत्नी को छोड़ दिया हो, धर्म परिवर्तन, मानसिक विकार, कुष्ठ रोग, यौन रोग, संन्यास या मृत्यु की आशंका जैसे आधार पर भी तलाक लिया जा सकता है। तो अब बात करते हैं अनुच्छेद 142 को। ये भारतीय संविधान के भाग पाँच के अंतर्गत आता है और ये Supreme Court को पूर्ण न्याय करने का विशेषाधिकार देता है। इस मामले में इसमें यह है कि अगर किसी मामले में कोई कानून लागू नहीं हुआ है या उस कानून से पूर्ण न्याय नहीं मिल पा रहा है तो फिर Supreme Court का जो फैसला है वो सर्वोपरि माना जाएगा। ठीक है, तो ये एक स्पेशल अधिकार देता है Supreme Court को संविधान का यह अनुच्छेद। अगला क्वेश्चन दोस्तों, सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन कौन हैं 2023 के? आंसर होगा इसका ding liren. क्या नाम है? ding liren. अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड लेते हैं। क्वेश्चन होगा किस देश के ding liren सत्रहवें विश्व पुरुष शतरंज चैंपियन बने हैं? आंसर होगा इसका चीन। ठीक है, वो चीन के पहले विश्व शतरंज चैंपियन हैं पुरुष, और उन्होंने किसको हराया ding liren ने? तो रूस के इयान नेपोमनियाची उनको हराया। देख रहे हैं आप, ये गेम हो रहा था और वो सत्रहवें विश्व शतरंज चैंपियन बन गए। ठीक है, अच्छा इससे पहले कौन थे वर्ल्ड चैंपियन? तो वो थे मैग्नस कार्लसन। ठीक है, तो उनकी जगह अब विश्व शतरंज चैंपियन हो गए हैं डिंग।
कहाँ पर यह आयोजन हुआ? तो कजाकिस्तान की राजधानी जो अस्ताना है वहीं पर ये गेम हुआ और उसी में ये डिसाइड हुआ कि कौन है विश्व चैंपियन। ठीक है, तो अब चीन में चीन के ही पुरुष चैंपियन है और महिला चैंपियन में, तो पुरुष तो ding liren है और महिला चैंपियन की बात होगी इस वक्त कौन है, तो चीन की है जू वेजुन। ओके, चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। उससे पहले इन्फॉर्म कर दूं कि इसका PDF जो भी मैं बता रहा हूं हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इस Video के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और अगर आप पिछले एक साल और अगले एक साल तक करंट अफेयर्स का PDF चाहते हैं, वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, तो अवेलेबल है। वन ईयर के मेंबरशिप के जरिए, इसके जरिए मिलता है PDF एक साल तक। और उसमें खास बात है कि Video का लिंक भी लगा होता है, ताकि आप जब आप PDF पढ़ रहे हैं और उस चीज़ को और क्लियरली समझना है विजुअल तरीके से, तो क्लिक कीजिए और वो Video ओपन हो जाता है। ये खास चीज़ है। ओके, और मेंबरशिप में एक साल तक साथ में आपको मॉक टेस्ट और टेस्ट सीरीज़ होता है। तो इतने तरह के टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं, daily mock test, weekly mock test, monthly mock test, ये करंट अफेयर्स के हैं। इसके अलावा बाकी तमाम सब्जेक्ट के जैसे UPSC civil service examination, UPSC EPFO, BPSC का टेस्ट सीरीज़ है, बिहार एसआई, UPPSC का PCS एग्जामिनेशन है, UP triple S C PET हो गया, एसएससी के तमाम एग्जामिनेशन है, जीडी, CHSL, CGL, MTS जो अभी चल रहा है, CGL होने वाला है, CISF, MP, PB, MPPSC, तो तमाम तरह के जो टेस्ट सीरीज़ हैं वो अवेलेबल हैं। और ये वन ईयर के मेंबरशिप प्लान में ही सब कुछ एक साथ है। बहुत मामूली सी रकम है, डिस्काउंट भी चल रहा है, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना। अगला क्वेश्चन, आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? आंसर का इसका 30 अप्रैल को। ठीक है, 30 अप्रैल को ये मनाया जाता है। और ये दिन, इसका उद्देश्य यही है कि सभी नागरिकों को स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर महत्वपूर्ण जागरूकता फैलाई जा सके। आयुष्मान भारत योजना है और उसके तहत 5 लाख रुपए तक की बीमा राशि कवर मिलती है इलाज के लिए। पेपरलेस यानी कैशलेस ये योजना है। 2018 में ये शुरू हुई थी ये स्कीम। ओके, अगला क्वेश्चन, पराग्वे के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए? मैप के थ्रू बताएंगे आपको। इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा सैंटियागो पेना। ठीक है, क्या नाम है? सैंटियागो पेना। और ये रहे राष्ट्रपति नए जो चुने गए। वे पराग्वे के अर्थशास्त्री हैं, पूर्व वित्त मंत्री भी हैं। ओके, और किस पार्टी से हैं? कोलोराडो पार्टी से हैं। और इस पार्टी ने पराग्वे में लंबे समय से शासन किया हुआ। तो कहाँ है पराग्वे, एक बार देख लेते हैं, मैप के थ्रू समझते हैं। तो ये तो रहा प्यारा भारत हमारा, और पराग्वे है कहाँ पर? दक्षिणी अमेरिका में, लैंड लॉक्ड कंट्री है।
अभी दिखाते हैं। तो ये उत्तरी अमेरिका हो गया महादेश और ये दक्षिणी अमेरिका महादेश हो गया, और यहाँ पर रेड कलर में जो दिख रहा है वही है पराग्वे। इसके पड़ोसी देशों की बात करेंगे तो बोलिविया है, उधर अर्जेंटीना है, उरुग्वे है और इधर है ब्राज़ील। तो लैंड लॉक्ड कंट्री है ये पराग्वे। ये क्वेश्चन हो सकता है पराग्वे के बारे में कि लैंड लॉक्ड कंट्री है या नहीं। तो लैंड लॉक्ड कंट्री का मतलब क्या हुआ कि चारों तरफ से इसकी जो सीमा है वो दूसरे देशों से घिरी हुई है और ज़मीन से घिरी हुई है, और समुद्र से, समुद्र के पास जाने के लिए उसे किसी दूसरे देश की सहायता लेनी होती है। तो हुआ लैंड लॉक्ड कंट्री। ठीक है, राजधानी इसकी क्या है? पराग्वे की असुनसियोन और मुद्रा है गुआरानी। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ कौन बने हैं नए? आंसर होगा रजनीश कर्नाटक। नाम क्या है? रजनीश कर्नाटक। तीन साल के लिए उनको केंद्र सरकार की ओर से नियुक्त किया गया है और उन्होंने किसका स्थान लिया? अतनु कुमार दास का स्थान लिया है उन्होंने। ओके, बैंक ऑफ इंडिया मुख्यालय मुंबई में है, स्थापना हुई थी 1906 में। अगला क्वेश्चन, अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स 2023 उसके विजेता का नाम बताएं। आंसर होगा इसका सर्जियो पेरेज। क्या नाम है? सर्जियो पेरेज। तो रेडबुल के ये ड्राइवर हैं और इन्होंने ये जीत लिया है। कहाँ पर यह आयोजन हुआ? तो अजरबैजान के राजधानी बाकू में आयोजित हुआ है ये। किसको हराया? तो मैक्स वेस्टरपेन, उनको हराकर ये खिताब जीत लिया है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्रीय खेलों का आयोजन गोवा में कब होगा जिसका उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी करेंगे? इसका ऐलान अभी हुआ है। आंसर होगा अक्टूबर 2023। ठीक है, तो उद्घाटन कार्यक्रम जो है ना वो कब होगा? 23-24 अक्टूबर को होगा और खेल का आयोजन 10 नवंबर तक चलेगा। तो गोवा के मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, उन्होंने ही इसके बाद की घोषणा की है कल ही और कहा है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी गोवा में इसका उद्घाटन करेंगे, जो नेशनल गेम्स है उसका। अगला क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, केंद्र सरकार ने परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग के सचिव किसे नियुक्त किया है? उसका सचिव किसे बनाया है? आंसर का इसका ए के मोहंती यानी अजीत कुमार मोहंती। वे भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी B A R C, Bhabha atomic research centre, उसके डायरेक्टर हैं। तो अब वे परमाणु ऊर्जा आयोग एटॉमिक एनर्जी कमीशन उसके नए चेयरमैन बन गए हैं और परमाणु ऊर्जा विभाग जो केंद्र सरकार का है उसके सेक्रेटरी बन गए हैं। तो मतलब ये हुआ कि भारत के जो एटॉमिक का प्रोग्राम है, कार्यक्रम है, उसकी देखरेख और गैर सैन्य उद्देश्यों के लिए जो परमाणु ऊर्जा का उपयोग हुआ उसके लिए वो जिम्मेदार होंगे। ठीक है, तो ये नियुक्ति हुई है। कुछ हाल में जो पिछले कुछ वक्त में जो नियुक्तियां हुई हैं उसके बारे में एक बार मैं आपको रिवाइज करा देना चाहता हूँ इस Video के माध्यम से। तो एल आई सी के नए चेयरमैन बन गए हैं सिद्धार्थ मोहंती। ठीक है, कर्नाटक ग्रामीण बैंक उसके चेयरमैन नियुक्त हुए हैं श्रीकांत एम भांडीवार। शांतनु राय को मिनी रत्न बीईएमएल लिमिटेड का चेयरमैन बनाया गया है। ए माधव उनको बनाया गया है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड का अगला सीएमडी यानी chairman and managing director. Arun Sinha उनको राष्ट्रीय तकनीकी अनुसंधान संगठन यानी एनटीआरओ तो उसका चेयरपर्सन बनाया गया है। नौसेना का उप प्रमुख बनाया गया है वाइस एडमिरल संजय जसजीत सिंह को। साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया है पंकज सिंह को। कलिकेश नारायण सिंह उनको राष्ट्रीय राइफल्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया का अध्यक्ष बनाया गया है। पहलवान महावीर फोगाट हैं, उनको एमएमए वन फेडरेशन का अध्यक्ष बनाया गया है। अनंत महेश्वरी को नैसकॉम का चेयरपर्सन बनाया गया है। फिक्की महिला संगठन उसकी चालीसवीं अध्यक्ष बनी है सुधा शिव कुमार। ये कुछ नियुक्तियां हैं इंपॉर्टेंट, उसके बारे में मैंने एक बार रिवाइज करा दिया आपको। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स, कल देखना मत भूलना ताज़ा तरीन कंटेंट। और अगर पसंद आया हो तो लाइक बटन जरूर दबा देना और शेयर कर दीजिए। जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे अपील है सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और मेंबरशिप आपके लिए करंट अफेयर्स के शानदार क्वेश्चन टकराते हैं। अभी SSC MTS का जो एग्जामिनेशन हुआ है उसमें शानदार क्वेश्चन हमारे टकराए हैं, जो उसका रिव्यू भी मैंने इस चैनल पर दिया है, तो अगर नहीं देखा आपने ज़रूर देखना, सर्च कर लेना Sarkari job news पर ये वीडियो मिल जाएगा SSC MTS का रिव्यू का। बाय।